परमात्मा की प्राग्त, मोक्ष की प्राग्त, सुक्ष की प्राग्त यह सब शब्द हैं और इन सब का अर्थ अलग अलग नहीं है आप से अलग कोई परमात्मा मिलने वाला नहीं दुखों में सांशीलों प्रत्कुलताओं में सांशीलों अपने विवेक को बल्वान बनाएं यही सच्चे सुप का रास्ता प्राणियों के बीज में हम राते हैं उसमें प्रत्कुलताओं अनकुलताओं आती हैं अनकुलता में राग होता हैं प्रत्कुलता में दोईस होता हैं यह राग दोईस दोनों हमें बांधते हैं जो आज मित्र है उदासीन हो सकता और वहीरी भी हो सकता जो वहीरी है उदासीन हो सकता वहर न करें और फिर मित्र भी हो सकता है मनुष का मन चनचों बदलता है तन सबका बदलता है चीजे बदलती है प्रवाधारा में कोई बैठा हो और इस्तिरता चाहे तो उसका भोला पन है हम प्रवाधारा में बैठे हैं जिनके प्रद्य हमारी ममता है वो सब चनचन बदलते हैं ऐसी बदलाहट में मनस के चित में दंदाता है वही दुख है वही बंदन है इन बदलाओं में मन अपना इस्तिर रह दंद गर्सित नौग, दंद से उपर रह यही सुक की प्राथ्ति है, परमात्मा की प्राथ्ति है, मोक्ष की प्राथ्ति परमात्मा कहा देने पर अल्ला खुदा गाड़ जितने भी परमात्मा के परियावाची है सब हो जाता है मोक्ष कहा देने पर मोक्ष निर्वान कल्यान सब हो जाता है सुख कहा देने पर भी सुख के परियाजितने हैं हो जाता है सुख मोक्ष परमात्मा ये सब का वी अर्थे के ही है महाँ भ्रम है कि परमात्मा अलग है और इसका जोर दोहजार वर्सों से ज़्यादा है उप्रिशन काल में ऐसा नहीं था वेद काल में बहुत देवबाद था समस्त प्राकृतिक देवी देवताओं की वे उपासना करते थे भीरी देव वे उस्से उबे जिन देवताओं की उप्रातना करते हैं वे देवताओंने कुछ दे नहीं पाते है अगनी की उपाचना करते हैं अगनी सबसे उड़ा देवता है वेद में अगनी सर्द से वेद शुरू होता है चारो वेदों में वेद रिक वेद पर्थम है वो बड़ा है वो मात पूर्ण है और उसका पहला मंत्र अगनी से सुरू होता है अगन मेले पुरोहितम यग चसे, देवम, रितजम, होतारं, रत्न, धात्मं, अगनी से शुरुर होता है, अगनी सबसे बढ़ा देवता है, अगनी की पूझा कि ये उपाशना कि ये लेकिन घर में आग लगी, कितनी प्रार्थना कि ये घर बचाने, कोई मनुष आग से छूग गया तो जल गया फसद जल गई खलियान में रखा हुआ सब जल गया उन्हें लगा ये देवता काम करना है वरों की उपाशना की वरों आगे चल करके जल का देवता बना वेद में तो नईतिक्ता का देवता पुराण में जल का देवता ये वेद में मैंने सब लिखा जल का देवता बना वरों बाढ़ाई हसल नश्ट हो गई मकानात नश्ट हो गई आदमी भाग गई तो उन्होंने सोचा ये वरण देवता भी कच्चा पवन देवता की उपाशना हुई मरुत की उपाशना वेदों में बहुत है लेकिन मरुत आधी आई सब कुछ को अस्तरव्यस्ट कर दिया प्रार्थना करने से कोई फल नहीं मिला तो उपासर डमा डोल हो गया सभी देवता जड़ है वेद के सारे देवता जड़ प्रकृत के इसलिए दैवी प्रकृपकार्थ होता है जड़ पदार्थों से कष्ट होना भूचाल, अग्निदा, बाड, सूखा, दाहा इस सबसे जो कष्ट होता है इसको कहते हैं दैवी ताप देव नाम जड़, जड़ की शक्त तो ये सारे वैदिक देवता जड़ और इनकी उपासरा में प्रार्थना जो की गई उसमें उनका व्यक्तिकरण किया गया सभी देवताओं को मालूम होता हुव्यक्ति हैं उनसे बाते की गई, प्रार्थना की गई हजारों बर सुत्व के प्रार्थना चली अंद में रिशी उदास है अगने को ब्रह्म कहा गया था पहली बार ब्रह्म कारत होता है जो बढ़ है आग जलती है तो बढ़ती है ब्रत्वात ब्रह्म बढ़ने से वो ब्रह्म है अगने को ब्रह्म कहा था और जिन वेद मंत्रों से अगन में हवन किया जाता है वन मंत्रों को भी ब्रह्म कहा गया और जो इसका प्रयोग करे उसको ब्रह्मण कहा गया आगी चल करके ये लगा आग ब्रह्म नहीं तब ब्रह्म की परिभाशा आत्म के लिये हुई आम ब्रह्मास मैं ब्रह्मास और इसका परिपाग उपनिस्दों में हुआ जिसको वेदांत कहते है उपनिस्दों में पहली उपनिशद इश उपनिशद है जो शुक्र जजुर वेद का चालीसमा अंत्यमी आध्या है 18 मंत्रों में गुले बाकी उपनिशने ब्राह्मण और आरेनक के हर ब्राह्मण और आरेनक वेद के होते इस रही इनको वेदांत कह जाता उपनिशनों को जो 10-12, 11-12 इस ब्रह्म का विचार उपनिशन काल में हुआ वेदांत के नाम से उसके पश्यास सास्त्र बने है सभी सास्त्र आत्मबाती है आत्मा पर जोड़ इसके साथ तथाकत गुद्ध हुए है और महावीर स्वामी एक ही समय में दोनों हुए महावीर जेट थे वो दून से लवरे थे दोनों का कार्चित रेक था आज का उत्तर परदेस और बिहार जुकालाता है इसी में दोनों जीवन भर रहे मावीर स्वामी एक आत्मबादी थे बुद्ध अपने डंक से उगी आत्मबादी थे उन्होंने का अत्ता ही अत्तनो नात हो अत्ता ही अत्तनो गत सुन्सक्रिप में आत्मा कहते हैं और पाली भास्ता में अत्ता कहते हैं अत्ता ही अत्तनो नातो आत्मा ही आत्मा का स्वामी है अत्ता ही अत्तनो गती आत्मा ही आत्मा की गती गती नाम प्राप्ती गती कहते हैं गमन को प्राप्ती को, मोख्च को कल्यान को आत्मा ये आत्मा की गत्य प्राप्तब को तिस्प्रकार बुद्ध और महावी ये दोनों भी आत्म बादी हुए है आत्मा से लग इश्वर नहीं है आत्म चिंतल कानकारज वेवस्था करम सिद्धांग ये सब इसमें फले फुले आगी चल करके नाराणी उपासना चली यादों में पहली बार ये बुद्ध के समकाली कि या पहले या पीछे है नाराणी उपासना चली नाराण को विश्व का रुब माना गया और कृष्ण उसी परिवार में थे कृष्ण इसे योग के पुरुष्वे कि उनको मान लिया गया कि वो नाराण के आवतार आगे चल कर किशी के काल में नहीं पीछे और आओर आगे चल करके आवतार नहीं किन्त कृष्ण ही संपूर्ण नाराण को छोड़ दिया गया यहां से सगुण उपासना और इसर उपासना बरवान हो है और इसा के लगभग बालमीक रामयण में स्री राम चारो भाईयों को विश्व का अंशा उतार का गया उनकी पूजा नहीं हुई उपासना नहीं हुई इसा के हजार वर्ष बाद स्री राम को पूर रूप से प्रब्रम मना गया इस प्रकार दो हजार वर्षों में इश्वर उपासना जोर पर हुई परोग चीश्वर अलग इश्वर आत्म चिंतन गट गया लेकिन भारती परंपरा के मूल सास्त्र जो वेदांत हैं सांख्य छे सास्त्र हैं ये आत्म बादी है कवीर साहिब का अपना चिंतन आज से छे सो वर्ष पूर्ड हुआ पांसो छे सो वर्ष पूर्ड उन्होंने शगण उपासना के सब्दों को लिया नारायन हरी राम रगुराई तक लिया साज समाधी उन्होंने जा गई साज मिले रगुराई ये उनके विचारों की व्यापकता है शब्दों को काट देने से अपनी विचार प्रिशित करने में सरल्ता कम होती है शब्दों को ले करके अपनी विचार प्रिशित करने में सरल्ता होती है इसलिए विवेकवानों ने हर समय शब्दों को आदर दिया कभी साहिब के जमाने में राम, हरी इस अफशब्द बहुत ब्याबत है इन शब्दों को उन्होंने लिया इसलिए कुछ लोग मान लेते हैं कि कभी परोच इसर को कह रहे है परन्तु उनकी वाणियों पर पूर्वा पर विचार करने पर साथ हो जाता है कि उनका हर, उनका राम परोच नहीं है, अपरोच अलग नहीं है, स्वेम आत्मा कभीर साहिब का विचार अपने ढंग से सांक वेदान तित्यादी है जो भारती परंपरा के मूल में है और काना चाहिए सत्य के मूल में है आप विचार कीजिए, इश्वर कैसे मिलता है लोग कहते हैं, इश्वर मन वानी से परे, इंद्रियों से परे आप से भी परे, और मन वानी से भी परे, तो कैसे मिलेगा और मन में नहीं आता है, वानी में नहीं आता है, इंद्रियों में नहीं आता है अवा आपको पाने के साधन यही सब है। मैं तो कैसे मिले है अवा आपसे भी पड़े लेकिन मन वाणी इंद्रियों से पड़े है और आत्मा ही है। तो तंत्ते वह आप ही है। जो मन वाणी इंद्रियों से परे हैं, मन वाणी इंद्रियों की प्रेरहिता हैं, उनकी द्वारा प्रेरित नहीं है, किन्तु आप ही मन वाणी इंद्रियों को प्रेरित करते हैं। इसलिए आत्मा ही परमात्मा है, परमात्मा बाहर नहीं। सुख, इंद्रियों की जो अनुकूलता है, सुख लगता है, लेकिन उसके बाद दुखाता है, इंद्रियों की अनुकूलता में जो सुख लगता है, उसी में मौह बनता है, और मौह ही आगे चल करके रुलाता है, चीजे सब भी खरती है, जवानी डिली हो जाती है, इंद्रिया सितिल हो जाती है, अनकूल लोग पृत्कूल हो जाते हैं, अब वासना जटकती है, वही वासना बल्वान होकर के जन्वानतर में भी खीचती है तो जो स्वांसारिक पदार्थों में सुख की कल्पना है ये दुख का काणवनता है सुख और परमात्मा की परिवासा ठीक से समझ देनी चाहिए और मोख्ष मोख्ष है मोख अच्छ है वो वंधन से बाधिया एक विचारा जी परते दिन कोई एक एक अरसी अपने शरीर में बांद है तो साल भर में 365 रसीयों से बद जाए और जीवन में हजारों रसीयों से बद जाए आदमी यही करता है एक एक बंदन रोज बनाता है तमाकू खाते थे कुछ दिन में गुडाकों भी घिसने दे बीडी बना मेला तो बीडी भी पीने लगे मित्र यहां गए तो कहा उसने एक ग्लास सराब लो आज के जुब में सराब नहीं पीते हो कौन आदमी सराब लेने पिर आदद पढ़ गई सराब लेने लगे एक एक बंदन आदमी रोज बनाता है बिला वज़ दाल भार रोटी सब्जी खाया तब उठा तब क्या खाया तमागो सुपारी पान दाल भार से पेट नहीं बार यह चमकते दाद को गंदी गंदी चीजे खा करके दाद को काली पीली कर काली पीली कर ला दे क्या कमाई किये क्या फाइदा हो बिवा के पत्री में मोगी है पत्री ने पत्री से मोगी है बच्चा आया तो उसमें मोग हुआ बच्चा बड़ा हुआ उसकी साधी हुई बहु में मोग हुआ उसके बच्चे आये तो पोते में मोग हुआ और उसके समधी लंधी सब बढ़े फिर मोह बढ़ता चला गया चारों तरफ जहां जहां जुड़े वहां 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 बनाते चले गए और यह सब अपने गली की फांसी होती चले गए जीवन भराग्मी क्या करता इंद्रियों की गलतियों से मन की गलतियों से, संबंधों की गलतियों से बंधन बनाता चला आए यह बंधन जीव को तकलीप देते हैं इन बंधनों को काटना मोच का रास्ता पदार्थों के सुख से हट करके आत्मा के सुख की तरफ लोटना सच्चे सुख का रास्ता पदार्थ जनित सुख, आत्म जनित सुख, ये दो सुख है, पदार्थ जनित सुख, दुख लाते हैं, आत्म जनित सुख, अनंत सुख है, क्योंकि आत्मा अनंत है, उसका आंत नहीं, खतम नहीं होता है, और पदार्थ खतम होता है, पद खतम होता है, बड़े बड़े पोश्क पर रहने वाले जब रिटायर्मेंट उनका होता है तो वे कव आते हैं कव आना, बड़बड़ाना, सपने में बड़बड़ाना कव आना कहाता है नीब खुलते ही उनके दरवाजे पर लोग पहुंचाते थे मिलते नहीं थे वो किसी से, लेकर लाइन लोग लगाते थे जब आठ दस बजे तक बैठते थे मिलने के लिए तो भीर लगी रागी थे अब रिटायर्मेंट होगे अब कोई मिलने नहीं आता एक कमिशनर रिटायर्मेंट मिलने आये उनके लड़के भी थे बहुत निकट के हैं कहना राज पिता जी अब बोर हो रहे है हमके भाई कमिशनर थे और सुबह से भीर लगती थी उनके दर्वाजे पर तो कमिशनर शाहिम ने का साहिब क्या करूं चार घंटा तो पढ़ता हूँ अद्देन करता हूँ कितना पढ़ता है तो बोरो नपढ़ता है पदार्थ इस्तिर नहीं है पदार्थ जनेत सुख छड़िक हाथ में जनेत सुख अनंद सुख मोक्ष और परमात्म ये तीनों तीन नहीं है एक है वो आप है अपने को पैचानों अपने को एकदम लोग भूल गए आप दे नहीं हो प्राण नहीं हो मन नहीं हो भुत्य नहीं हो आंकार नहीं सुख से सांग तक जिसमें आप अपने को जोडते हो नहीं हो दरपन में देखे आखे दंद पंगतियां कपोर टुड़ी बराणी भौ सीना गला हाथ यह आप नहीं अब भ्यास इसी कह यहीं सम्मर मकान मेरा मकान कहां मेरा मकान इसी मकान में से लाच निकलना यह सब साथी कहां साथी जो मरे किसी को ले नहीं गए कोई चीज नहीं ले अम्बानी ने मोबाइल का कितना परचार किया जाते समय एक मोबाइल नहीं ले जा सका हम लोग भी जो कुछ भी है क्या साथ है सारा संबंध नकली है अपने आत्मा को पैचाम जब आप गाड़ी नीद में जाते हो तो आपको कुछ ख्याल नहीं गाता परम सुक में राते हो नीद में आते हो तो दुख सुरू होता सुप्र में आते हो तो दुख सुरू होता और जाग जाते हो तो दुख बढ़ जाता है ऐसा जीवन बनाओ गाड़ी नीद का सुख जागते अवस्था मेरा है जागते अवस्था में वो गाड़ी नीद में फरक इतना है कि गाड़ी नीद में वो कुछ ख्याल नहीं रहता है और जागरत वस्ता में ग्यानी देखता है, सुनता है, खाता है, पीता है, लेकिन कोई तक्रीफ नहीं आती है, सुसुप्त के समान सुखर आता है, क्योंकि वो सच्चे अर्थ में सुसुप्त है, सुसुप्त कार्थ है अपने को पाना, स्वा अपीत सुसुप्त यह दो पद मिलकर के सुसुप्त सब बनता है, स्वा अपीत, स्वा खुद अपीत पाना, सुसुप्त शेते सुखमकस्त सुख से कौन सोता है तो उत्तर दिया है समाधि निष्ठा जो समाधि में निष्ठा उपदर सम और आदि सम समान बराबर समन आदि मांसिक पीड़ा जहां शमन हो जाए वो समाधि जागर्ट में रहते रहते सुसुखति का आनम यह मोग्च वस्ता है जीवन मुक्त वस्ता है जीवन मुक्त कोई महात्माओं के कबड़े वाले महात्माओं के रिजर्वेशन में नहीं है और पुरुषों के रिजर्वेशन में इस्त्री और पुरुष गिरस्त और विरप्त सबके अधिकार में जो उकाम करेगा वोई पाएगा गाड़ी नीद का सुख जागर तवस्ता में लो यह कब होगा? जब हर समय सत्यता को देखोगे सत्यता को आदमी हर समय देख नहीं पाता है हर समय क्या बर्ष बर्ष बीत जाते नहीं देखता है जीवन बीत जाता है जीवन में कोई छंक किसी काता होगा यह वो सत्यता देखता हो और जो हर समय सत्यता देखता है फिर क्या पहुचना है? सुर्ग में पहुच गया है पौरानिक सुर्ग तो विसेवासनका है लेकिन यह सुर्ग विसेवासनका नहीं है ये सुरग अपने आपका है, सुरगा सुरग सुरग अपने में गागमन है, सुरग ये सच्चा सुरग है चित की शुद्ध से अवस्ता आएगी अपने मन को साफ करो जिन लोगों के बीच में आप रहते हैं, मन खराब होने का साधन वहीं बनता है कुछ लोग आपके अनकूल होंगे, कुछ लोग परतकूल होंगे अनकूल वाले परतकूल हो जाएगे, परतकूल वाले अनकूल हो जाएगे जो बड़ा अन्पूल है वो भी कुछ कट कह देगा कब कह देगा फिर बीठा कहेगा पच्ताएगा यह तो दुन्द दुनियम चलता है इन सम्में समता धार्ण करो साथी लोग कट कह दें तो बैर न बादा कमजूरी है मन की मनुश्य की कह दिया है भूल जो आप कट कह दिये हो तो दोहराओ न चमा मांगो न चमा मांगो तो दोहराओ न बसो ही चमा मांगना है अपना कट न काओ कट हो जाए उसको छोड़ दूसरा कट कहें साथ घर छोड़ करके अलग चले जाओ वहां भी साना पड़े जाँ जाओ कि वहां साना पड़े अजीती का उदाहरन और बेवकूफ का उदाहरन विवेप्रकाश टीका में मैंने लेखा है कहानिया कालपनिक हुआ करते ही लेकिन बातों को समझाने के लिए बहुत मारमिक होते हैं एक दमपती थे पत्पत्नी पुरुष का नाम था बेवकूफ और पत्नी का नाम था फजीती कि दोनों में जगड़ा हुआ कि फजीती चली गई रूट करके बेवकूफ खोजने चला उसने पूछा इधर फजीती गई है लोगों ने कहां फजीती को हुए मेरी पत्नी के तेरा क्या नाम थे बेवकूफ कह तो बेवकूफ जहां रहा है कि वहीं फजीती मिलें हमारी बेवकूफी नहीं गई है हर जेका फजीती मिलेगी अपनी बेवकूफी कटम करना जा रहा है महां छोड़ दे अलग चले जाए वहां पी हमारी बेवकूफी रहे ही की तकलिक देगी इसलिए बहुत अस्थान बदरने की जरूर्द नहीं, काम करने की जरूर्द साना सीखो सास बहु में, ननत भावज में, द्यवरान जठान में पिता पुत्र में, भाई भाई में, कहीं भी संबंध में, कहीं कटवा सकता उसकट को भूल जा, चीजों पर मन न रखो, गुजर पर ध्यान दो, तुलना में न पड़ो तुलना करना है, तो अपने से कम वालों की तुलना करो अगर आपके पास मोटर साइकिल है, तो साइकिल वालों से तुलना करो गाड़ी वालों से न है, चार पाइए कि गाड़ी वालों से न है, मेरे पास तो साइकिल भी नहीं है अब आज तक साइकिल चलाना नहीं जानता हूँ, कोई मुझे साइकिल दे दे तो मैं चला ही नहीं बाहूँगा अब बहुत सुखी हूँ, पैदा चल लेता हूँ, भगत रोग जहां गाड़ी लाते हैं बैट लेता हूँ, ट्रेम पर बैट लेता हूँ किसी की चीज को देख करके तुलना में न बढ़ो, तुलना करो तो अपने से छोटेगा, महल के तुलना न करो, जोबड़ी से तुलना करो, जिनकी आंदरी कम है उनसे तुलना करो ऐसे ऐसे लोग हैं, जो बहुत कम कमा पाते हैं, जिल्ली से एक सर्जन आये मिलने के लिए मेरी पुस्तकों से प्रभावित हुए है, तो आये चाचा दिन मेरे पास रहे लावा, कहे महाराज, गई भी मुझे बहुत कष्ट देती है, आर्थिक दिष्ट से है और शैक्षण दिष्ट से उचे अस्तर के होगा है, वो इसी भासा में कहे, महराज एक मेरा भतीजा है, आठ लाख रूपे महीने तनखा पाता है, आठ लाख रूपे महीने हैं, और एक है वो पांस जार रूपे पता है, और महराज ऐसे भी लोग हैं कि इसी दिल्ली में दो हजार रूपे महीने पर दिन भर काम कर दुकानों पर यह गईबिंग बहुत खलती है एक पूजी पतियों की सभा में जब मनमोहन सिंग गए तो उन्होंने कह भाई यह गईबिंग कम करो बहुत तंखा अलम भी देते हो जिनको कम देते हो उनको कुछ बढ़ाओ पूजी पतियों ने बिल्कुन नकार दिया कहने यह हमारा भी शरहिज पर आप अस्तर छेपन के दो हजार रूपे तंखाव में भी जीने वाले है अब ऐसे लोग भी हैं जिनको दो हजार भी तंखा नहीं भी जाता है उनको भी हो जाता है गुजर वसर पर ध्यान दो जो आपके पास है बहुत है यह विचार रखे बिना कोई सुखी नहीं हो सकता दूसरे के अमसार हम कभी वही नहीं सकते और यह बाहर की चीजों से ज़्यादा हो जाने पर क्या खायदा होगा भोजन मिल जाए, कपड़े मिल जाए, सोने की जगा मिल जाए और मन में शान गिरा है तो इससे बड़ी उपलत दुनिया में कुछ नहीं और मैं मानता हूँ यहाँ जितने नर्नारी बैटे हैं सब को भोजन मिलता है और सब को कपड़े मिलते हैं और सब को सोने की जगह मिलती है, मन कितने लोगों का शान्त है तो अपना-पना सुन देखा है, उक शान्त करने से शान्त हो गया, लड़ों के तो शान्त हो गया, पत्नी से लड़ रहे हैं, पत्नी से देवियां लड़ती हैं, ये देवियां कम थोड़े हैं लड़ने हैं, एक चलोगी पाथ पर तो इस प्रकार ये दीवी ओ देउता लड़ेंगे तो सुखी नहीं रहें पत्पत्नी प्रया जब मुझसे मिलने आते हैं तो मैं पहला प्रस नहीं करता हूँ आपस में लड़ते तो नहीं देवियों से पूछता हूँ तुमारे देवता लड़ते तो नहीं हैं लड़ने की प्रविर्त छोड़ो प्रेम से जीने की प्रविर्ती अपनाओ बुझरुगों का आदर करो आजकल बुझरुगों का आदर घट रहा क्योंकि पढ़ाई बढ़ गई है इसलिए दिमाग दु कहानी एक इसकी परमार जी की है हम मैट्रिक पास हैं वो एक कहानी बहुत बढ़ियां जो धंतरी में परमार जी हो चुके हैं तो एक लड़की मैट्रिक पास थी तो हर बात में कहा हूँ अंकार के मैं मैं मैट्रिक पास हूँ तो एक ने ब्यंग किया मैं ट्रिक पास हूँ और परिवार तूट रहा है, देहात में अभी भी काफी खुशा रहा है, शाहर में काफी तूट रहा है, और देहात में भी टीवी तो घर-घर ब्यापती ही हो गया है, बड़ों का आदर घट रहा है, और जो आदर घट आते हैं, वे भी बड़े हुए, बजरुग होगे, उनकी ने दशाय आई गी तूट बिनम्मर वरों, सांशीर वरों, सारों, साने में कुछ लगता नहीं है, फिर मोख्ष है, साने में मोख्ष है, साधना क्या है, साना, किसी की भली बुरी सबकी सुन लीज़े, कर गुजरान गरीबी में, मन लागो यार फकीरी में, ये खाली गाने की लिए थोड़े, खुब गाय जाता है बढ़िया, और बजा भी लिया जाता है, ये आचन करने की चीज़े, भली बुरी सबकी सुन लीज़े, कर गुजरान करीबी में प्राणियों के बीच में सांशील वनों पदार्थों में कम से कम गुजर करने की चेश्टा करूं संतोस विद साहिब मिले सबूरी में साहिब सबूरी में सबूरी नाम संतोस साहिब कहने से द्वित लगता है साहिब परमात्मा है वो बाहर है जब संतोस करेंगे तो आके मिलेगा कोई परमात्मा की नहीं मिलेगा साहिब आत्मा है आप स्वेम साहिब है स्वेम परप्रम्न हो संतोस करोगे तो अपनी आप मिश्टित होगे आप संतोस संतोस सुख है रहो तरदे जुड़ाएं संतोस आया बस अपने आप में इस्तित यस्त्वात मरत रेव स्यादाग द्रिप्तस्यमानमा आत्मन्नेव चसंतुष्टस तस कार्यम नभिद्यते ये गीता में आता है यस्त्वात मरत रेव जो अपने आत्मा में ही प्रेम करता और आत्मा में संतुष्ट होता है और आत्मा में इस्तित होता है उसको कुछ करना बाकी नहीं आत्मत्रिप्त हो गया जो क्या चाहिए आत्मा परमात्मा साहिम मिले सभूरी में संतोस में परमात्मा मिलता है ये कहने क तरीका है कहने में दोईत रहता है सदेव लेकिन उसका अर्थ अदोईत है अकेला है दोईत अदोईत का जगड़ा साहिब बहुत सरलता से साफ कर देते है बेदान तो आज तक साफ नहीं कर पाया नहागे साफ कर पाया जिसको बेदान्त कहते हैं वैसे बेदान्त कार्थ तो है ज्ञानकान लेकिन आजकल जिसको बेदान्त कहते हैं वोग कहते हैं कि आत्मा केवल एक है और जगत है ही नहीं तो येक आत्मा और जगत है नहीं तो कौन किसको समझा रहा है बस्ताथ आत्मा एक नहीं है अनेक है। और जगत अपनी जगह पर सत्य है। बदलता हुआ है।bew आत्मा से अलग है। जगत में जगत सब समय हैं। आत्मा में जगत नहीं है। और सबकी आत्मा अलग अलग है। इसकी घोशना कपिल जी ने हजारो वर्ष पूर्व की जनन मरन करणा नाम प्रतिनियमाद युपद प्रविटेश चा पुर्ष बहुत्तम सिद्धम त्रेवन विप्रयाद चाहिए ये प्रशिद्ध सांख कारिका है एक काड़ का ये है जनन मरन करणा नाम प्रतिनियमाद युपद प्रविटेश चा त्रेवन प्रविटेश चाहिए इसलिए पुरुष बहुत्तम सिद्धम इतनी युक्तिवे देखते हैं बिलकुल आपके पारक्षिद्धांद के अमसार जनन पैदा होना मरन मर जाना खालsta है करना नाम प्रतिनियमाद लग, करणों के प्रतिनियम करण कहते हैं आँख नाँग कान जीव चांको इनके प्रतिनियम सबके अलग अलग है जो सबके अपने इंद्रियों का बरताओ अलग अलग है और सबकी प्रविट अयुगपत है युगुपत नहीं है, एक हद्द्धा करता है और एक किसी तकलीफ में डूबी हुए आदमी का उद्धार करता है, सेवा करता है, एक घोब में लगा, एक त्याग में लगा, एक तामसी है, एक शीर्वान है, एक खुराभाती, पुरुष आत्मा बहुत है ये सिद्ध है पुरुष कार्थ होता है चेतन पुरुष ये दुपद मिलागर के पुरुषद बनता है पुरुष पुर नम आगे उश नम जलाना आगे आगे जो ज्ञान प्रकास कहता रहा है ओ आत्मा पुरुष नारी के सरीर में हो, पुरुष के सरीर में हो, नपुनसक के सरीर में हो अत्मा पुरुष यह आत्मा अनेक है, बहुत है, यह वास्तमित्ता है, अब आत्मा से जड़ जगत लगे, मिट्टी पानी आगवा उसके अनंत कार्ज पदारत, तो एक कम है, सायम ने दोईत अदोईत का मन्थन बड़े स्रल डंग सिकिया, एक कहों तो है नहीं, दो एक कहों तो गार, है जैसा रहत ऐसा कहें कभीर विचारी, एक अगर कहों तो ऐसा है नहीं, अनेक लोग बैठे हैं, यह कहां है, लेकिन जब सादक समाधि में पहुंचा, निर्विकल्प हो गया, संकलब शून ने हो गए, तो दोईत कहां है, संकलबों से जगत मन में प्रत्विम्वित होता है, संकलब यादगीरियां, अस्वर्तियां, मिमोरियां, शांत होई, तो जीव अकेला रह गया, अदोईत हो गया, तो आदोईत कहना, उस परमार्थ तको गाली देना, एक कहों तो है नहीं, दोई कहों तो गाली, है जैसा रहत ऐसा, जैसा है वैसा रहता है, कहां कभीर विचा जगत नानात्मक है, जड़ चेतन सरवता अलग है, जड़ के अनेक तत्त है, एक तत्त में असंक क्ण है, अवात्मा असंक है यह वास्तविक्ता है, लेकिन साधक जब मन समेट करके आत्मलीन हो गया, तो अद्दोईत कहा है, तो अकेला हो गया, समाध में अद्दोईत होता है, अपने अस्थान पर कोई भी हो, जो समाध प्रार्प्त हुआ अद्दोईत हो गया, समाध में जब नहीं है, विशारों में हैं, तब भी विशारों का अद्दोईत है कि मैं अकेला हूँ, भीड में राते हुए भी अपने को अकेला समझो क्योंकि जीव अकेला बहुत बड़े परिवार और समाज का विक्तिज़ मरता है अकेले जाता है, किसी खुले नहीं जाता है इस बात को समझने की जरूरत है परमात्मा, मोच्छ और सुक ये तिनों बात एक है उस सब आप में घटित है अपने को पहचानों, अपने को इस्त्री नमानों पुरुष नमानों, कलागोर नमानों, ब्रामर सुद्र नमानों कविर पंती वैशों वेदानती नमानों ये उपचारिक है आप शुद्ध चेतन, निर्मल है, अमल है कोई उसमें दुख नहीं, कोई संताथ नहीं, कोई पीडा नहीं अपने को भूल गए, आपन पो आपो ही विशर्यो, जैसे स्वान कांच मंदर में भर्मित भूस मर्यो, ज्यों के हरी बप निरक कूप जल प्रतिमा देकी पर्यो, वैसे ही गजपटिक सिलासो दसनन आनी अर्यो, मरकट मूठ स्वाद नहीं बेहुरे, घर घर रटत फिर्यो कहां कबिर नलनी के सोना, तो ही कवने पकरे, बड़ी बिराभामना से साहिख काते हैं, कहां कबिर नलनी के सोना, नलिका यंद्र में लाल में रिची लगी थी, सुगा उसको खाने के लोग में आया और फस गया, यह न्योक्ति अलंकार है हम लोग सुगा नलिका यंद्र यह संसार चक्र है इसमें जो चमक दमक, मिध्या चमक दमक है इसमें फस करके दुख होते है कहां इंक भीर नदनी कि यह सुवना तो ही कोने पकरे बड़ी कावां से साहब गाते है अलिका का सुगार तेव किसने पकड़ा तू ही पकड़ा क्या करे महाराज छूटता नहीं जूटेगा कैसे नहीं तुम छोड़ दो छूटेगा तमक उखा रहे हैं क्या करे महाराज छूटता नहीं कैसे नहीं छूटेगा प्रतिग्या कर लो फेंग दो फिर्णा खाओ चार चार दिन मन टाइटाइँ करेगा उसमें द्रह रो फिर छूड़ी गए कायर कूचर बने रहो गे तो क्या छोड़ा एक दिन तो छोड़ना है हम तो कहे थे गली छोड़ दो लेकिन दुनिया को छोड़ चले किसी कभी ने बड़ा सुंदर कहा मैंने तो कही थी गली छोड़ दो लेकिन दुनिया ही छोड़ दर के चल दी गली यहीं गलत गलियों में न चबो अंत में तमाकू, सुपारी, पान, सराब, कबाब ही नहीं घर दुआर छोड़ की चल देना पड़े लेकिन हमारी कायरता आपका परमानंद, आपका परमसुख, मोग्ष, परमात्म, आपका आत्मा खोटी आदत दूर करो लड़ना बंद करो दूसरे के दोस को देखना बंद करो अपने दोसों को देख के लिरंतर निकालो गम खाओ, शमा करो, संतोस रखो कम से कम बस्तों में गुजर करने की आदत डालो अपने को समेटो चारो तरफ से तब परमानंद की प्राप्ति होगी यही परमात्मा की प्राप्ति है परमात्मा आत्मा है हमारा मन बाहर लगा है तो आत्मा में नहीं टिकता है बाहर जब उदास होगा तो आत्मा में टिकता है यह गणित की तरह है गणित एक महा विज्ञान है जिसमें पूरी दुनिया में दोराय नहीं है लोग काते दर्म और अध्यात्म तो मानेता है धर्म और अध्यात्म गणित है धर्म है संयम और शील अध्यात्म है अपने को सब तरफ से समेट कर आत्मलीन हो जाना है यह गणित की तरह है संयम और शील अपने पर जितना संयम करोगे दूसरे के साथ उतना शील का बरताव करोगे और अपना जितना लंपट रहोगे उतना दूसरे को तकलीख दोगे इगनित की तरह है अध्यात्म है अपनी तरफ लवटाना अधी आत्म अध्यात्म इस दो पदो से अध्यात्म सब्द बना अधी आत्म अधिनाम आधार आत्म नाम स्वेम स्वेम ही जिसका आधार है वही अध्यात्म है जब परावलंबन छूट गया, बाहर से सुख पाने का ख्याल खत्म हो गया, अपने में पर्मानंद है, अपने में डूर गया, मनमस हुआ पर क्यों बोले? हीरा पाव गांट गठियाव बार बार आपको क्यों खोले? हलकी थी तब चड़ी तरा जूब पीव पूर भया तब क्यों तोले? सुरत कलारी भई मतवारी मदवा पी गई बिन तोले? हंसा पाव मान सरो और ताल तलईया क्यों डोले? तेरा साहब है घड़ बीतर बाहर नहना क्यों खोले? कालत कवीर सुनो भाई सादो साहब मिलगे तिलो दे अब इस सब में अब साहब मिलगे तिलो ले तो लगेगे साहब ले इसलिए शब्द पूरा समर्थ नहीं होते हैं तत्य को बताने में उसके लिए अनभवी गुरूरी रास्ता बताता परोग शमानिता के चक्कर में मत पड़ो बाहर कहीं कोई भगवान नहीं मिलता हल्ला बहुत है भगवान के दर्सन भगवान के दर्सन दर्जनो गुरू आज हैं जो भगवान के दर्सन कराते हैं और उनसे को हमाराज आपको भगवान के दर्सन होएं तो कुरूत में कोई दर्सन और्सन नहीं होता है। आपका पर्मात्मा आत्मा है। अपने मनेंद्रियों को सुद्ध करो, साफ करो, अंतरमुग करो। चित में जतना संतोस आएगा, मन निर्मल निर्विकार होगा, उतना अपने आप में विश्राम मिलेगा। पूरा निर्विकार मन पूर्ण रूप से विश्राम पा जाता है। जितना मन हमारा विकारी रहेगा, उतना उद्विगित रहेगा। अब पुन रूप से निर्विकारी हो गया, पुन उद्वेक्षून्य हो जाएगा, उद्वेक्षून्य अवस्था मुक्ष की प्राप्ति, परमात्मा और निर्वान की प्राप्ति, ब्रह्म की प्राप्ति, राम की प्राप्ति, इन वास्तविक्ताओं पर ध्यान दो, शक्त कि सब के पास है, अपनी शक्त को याद करो और समहालो, जागो, जिदने लोग सुन रहे हो, रोज अकेले में बैठना सुरू करो, व्यवहारिक रूप में जब तक ज्ञान न दोगे, खाली बत कहीं से काम नहीं होगा, सुबा साम अकेले में बैठो, ज्ञान के ग्रंत पड़ो, अपने गुर्दोसों को देखो, पहले की लंपटता कितनी घटी, प्रोद कितना घटा, मो लोग कितने घटे, एशा करना, उत्तेजित होना, पर्तक्रिया में रहना, लेटे हैं, बैठे हैं, मन ही मन में उद्वेगित हैं किसी बात को लेके, ये नरक चल लाए है, पहले जैसा नरक है कि घटा, देखो, घटाओ, ध्यान करो, ये सब काम सुरू करो, और लगातार करोगे, देखोगे, थोड़े दिन में चित्त में अंतर आने लगेगे, आपको लगेगा फायदा नहीं हो रहा है, लेकिन जब आपको कभी पर्तकुलता आएगी, तब आपको दुख कम लगेगा, तब आप अपने धन को समझ पाएंगे, ये अंतर हो रहा है, ऐसे कई अनगों लोग बताते हैं, कई गिरस्त कहते हैं, कि महराज आपने जो साधना बताई, मुझे लगा कोई फादा नहीं हो रहा है, लेकिन कुछ दिन के बाद देखा, लड़का तो पहले कुछ सामने कह नहीं सकता था, कह दे तो दुरद में बरस पढ़ता था, अब लड़का कुछ कह दे, तो मुझे दुख नहीं होता है, अब फिर लड़का साधान हो जाता है, और भक्त हो जाता है, तो मैं देखता हूँ, कि पहले जैसी चोट अब नहीं लगते हैं, पहले कुछ घाटा हो जाए, हान हो जाए, मैं ऊबर पढ़ता था, नीद नहीं आती अब घाटा हो जाए तो उतनी चोट नहीं लगते हैं ये सफलता हुए जितना काम करते जाओगे सफलता बढ़ती जाएगा अगर ये सोचोगे भगवान कर देंगे गुरू महाराज असरवाद्स देते हो जाएगा तो बैठे राला जा m गुरु माराज को असरवात दे रहा वह और को असरवात दे इसलिए भगवान और गुरु सबकी किर्पा है अपनी किर्पा अपने उपर करो और इसकी बड़ी कमी है आप लोगों में जो अकलालग बैठते नहीं है अकेले में बैठो रोज सुबह साम बैठो अद्धैन, ध्यान, चिंतन के लिए तीन काम अद्धैन ज्यान के ग्रंतों को पढ़ना चिंतन वास्तविक्ता पर विचार करना अपनी गुर्दोसों की समिख्षा करना और ध्यान मन को एकागर करने का अप्यास ये तीनों काम करते जाओ, धिखो कि अंतर आता जाएं, जितना अंतर होगा आप शुक्ष परमयात्मा, मोक्ष के निकट होते जाएं, निकट क्या हो? आप ही है, विकार हटता गया, चित निरमल होता गया, विबाद घटता गया, साथियों में विवाद नहीं होता है कला नहीं होता है बाहर कला घटा भीतर कला घटा शांति बढ़ती जाएगी यही परमात्मा और भोक्षिन प्राप्ति है इस पर सब काम करो आपको धन्यवाद देते हुए मैं इपनी गाड़ी को भिहां रहता हूँ बोलिये सद्गुरु दे आएगी मिनाज दे